आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
दिया गया प्रश्न है, कणों के एक समूह का द्रव्यमान केंद्र मूल बिंदु पे है। तो कणों का द्रव्यमान केंद्र कहाँ दिया गया है? मूल बिंदु पर दिया गया है। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि हमें यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, हमें बताना है कि कौन-कौन से विकल्प सही है। तो दोस्तों आइए इस प्रश्न को हल करते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं दोस्तों कि एक्स अक्ष और वाई अक्ष बना लेते हैं। मान लेते हैं कि ये मेरा क्या है, ये मेरा एक्स अक्ष है और हम मान लेते हैं कि ये मेरा बाई अक्ष है और ये दोनों जहाँ पे काट रहे हैं दोस्तों वो मेरा क्या हो जाएगा, वो मेरा मूल बिंदु हो जाएगा। तो हम मान लेते हैं कि ये मेरा क्या हो गया, ये मेरा मूल बिंदु हो गया। अब हम एक उदाहरण लेते हैं। मान लेते हैं कि मूल बिंदु से एक मेरा यहाँ पे एक कण है और दूसरा मेरा यहाँ पे कहीं कण है। ठीक है दोस्तों, दूसरा मेरा यहाँ पे कण है और एक तीसरा हम कर लेते हैं, मान लेते हैं कि यहाँ पे है। अगर हम तीनों की दूरी देखें दोस्तों तो हमने मान लिया है कि ये मेरा, ये जो कण है मेरा, ये दो मीटर की दूरी पे स्थित है और ये जो कण है वो मूल, मूल बिंदु से चार मीटर की दूरी पे स्थित है। ये कितना दूरी पे स्थित है? चार मीटर की दूरी पे स्थित है। और ये जो मेरा कण है दोस्तों, ये मेरा चार मीटर दूरी पे स्थित है, ऐसा हमने मान लिया है। अब हम क्या करते हैं कि ये जो मेरा कण है इसका द्रव्यमान हमने चार के जी मान लिया है, इसका द्रव्यमान हमने चार के जी मान लिया है। ये जो कण है दोस्तों इसका द्रव्यमान हम मान लेते हैं कितना, इसका द्रव्यमान हमने दो के जी मान लिया है। तो हम इसका द्रव्यमान यहाँ पे लिख रहे हैं। अगर हम तीनों को नाम दे दें दोस्तों, इसको हमने नाम दे दिया पहला बिंदु, इसको नाम दे दिया हमने दूसरा बिंदु और इसको नाम दे दिया हमने तीसरा बिंदु। ठीक है दोस्तों, तो अब हम क्या करते हैं कि तीसरा बिंदु का हमने दूरी चार मीटर रखा है, द्रव्यमान तीन के जी रखा है। दूसरा पहला बिंदु का हमने दूरी दो मीटर रखा है और द्रव्यमान हम कितना ले रहे हैं दोस्तों, द्रव्यमान को अगर हम एम वन से कह दें तो एम वन हमने लिया है दोस्तों दो के जी, दो के जी। उसी प्रकार हमने एम टू ले लिया, एम टू ले लिया, दूसरा बिंदु का द्रव्यमान कितना, चार के जी, द्रव्यमान कितना लिया, तीन के जी ले लेते हैं हम, तीन के जी। और पहला बिंदु का दूरी एम हमको अगर आर वन लिखे दोस्तों तो आर वन हमने कितना लिया है, दो मीटर, और हमने आर टू कितना लिया है दोस्तों, आर टू बराबर हमने लिया है तीन, चार मीटर, आर टू बराबर चार मीटर लिया है। इसी प्रकार तीसरा बिंदु के लिए हम लिख लें तो द्रव्यमान कितना है मेरा एम थ्री बराबर कितना है दोस्तों, चार के जी है, चार के जी है और मेरा इसका दूरी कितना है दोस्तों, चार मीटर है यानी, लेकिन इधर है तो ये कितना हो जाएगा, ऋण चार हो जाएगा। तो आर थ्री बराबर कितना हो जाएगा, माइनस चार मीटर। अगर हम इसका द्रव्यमान केंद्र निकालें तो कहाँ पे आता है हम देखते हैं दोस्तों। अगर हम इसका द्रव्यमान केंद्र निकालेंगे तो सूत्र क्या होता है, एम वन आर वन जोड़ एम टू are to जोड़ एम थ्री आर थ्री बटे एम वन जोड़ एम टू जोड़ एम थ्री। तो ये कितना हो जाएगा, एम वन आर वन जोड़ एम टू are to जोड़ एम थ्री आर थ्री और बट्टे में क्या हो जाएगा मेरा दोस्तों, कुल द्रव्यमान। तो कुल द्रव्यमान एम वन जोड़ एम टू जोड़ एम थ्री। अब हम मान रखेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, मेरा एम वन कितना है दो के जी, आर वन कितना है दो मीटर, तो दो गुने दो जोड़ कितना हो जाएगा दोस्तों, तीन गुने तीन गुने चार, और ये कितना हो जाएगा एम थ्री, आर थ्री कितना है दोस्तों चार और माइनस चार, तो ये हो जाएगा माइनस चार गुने चार और बट्टे में कितना हो जाएगा कुल द्रव्यमान। तो कुल द्रव्यमान कितना है दोस्तों दो तीन पाँच चार नौ, तो कुल द्रव्यमान आ गया मेरा नौ। तो इसे हल करेंगे तो ये मेरा शून्य के बराबर आ जाएगा, ये मेरा चार और ये मेरा बारह, तो सोलह और माइनस सोलह तो शून्य के बराबर आ गया। यानी इसका द्रव्यमान केंद्र कहाँ आ गया, शून्य यानी मूल बिंदु पे आ गया। इसका द्रव्यमान मूल बिंदु पे आ गया, हमने ऐसा देख लिया है। अब हम विकल्प चेक करते हैं। तो पहला विकल्प में दिया है कि मूल बिंदु के दाहिनी जितनी कण है उसके बाएं भी उतने ही कण है। तो दोस्तों हमने ऐसा एग्जाम्पल लिया था जिसमें हमने देखा कि मूल बिंदु के दाहिनी ओर दो है लेकिन बाईं ओर एक ही कण है, तो ये मेरा विकल्प नहीं होगा। बी में दिया है मूल बिंदु के दाहिनी जितना कुल द्रव्यमान है उसके बाएं भी उतने ही द्रव्यमान है। तो दोस्तों अगर ये भी हम देखें तो अगर हम दाएं ओर देखें तो कुल द्रव्यमान कितना है दोस्तों, एम वन जोड़ एम टू यानी तीन दो पाँच, बाएं ओर कितना द्रव्यमान है चार, तो ये भी सही नहीं है। सी में दिया है एक्स अक्ष पर स्थित कणों की संख्या वाई अक्ष पर स्थित कणों की संख्या के बराबर होगी। तो दोस्तों हमने यहाँ देखा कि एक्स अक्ष पे कितना कण स्थित है, एक दो तीन, लेकिन वाई अक्ष पर मेरा एक भी कण स्थित नहीं है, तो ये भी विकल्प सही नहीं होगा। अगर विकल्प डी देखें तो इनमें से कोई नहीं, ये मेरा सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।